Hello students, welcome to Navankur Digi Lessons from the house of Navankur. मैं भूपेश माथुर एक बार पुनः आपके लिए कक्षा छः के विषय Computer Science के लेसन फोर विंडोज़ के अन्य कार्य more working of M S Windows के एक्सरसाइज क्वेश्चन अभ्यास प्रश्नों को लेकर आया हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। पहला क्वेश्चन है, विंडोज़ की पहली स्क्रीन को कहते हैं। हमारे ऑप्शन हैं आइकन, टूल बार और डेस्कटॉप। तो इसका आंसर होगा डेस्कटॉप। विंडोज़ की जो पहली स्क्रीन होती है उसे डेस्कटॉप कहते हैं। दूसरा है, कौन सा बटन विंडो एक्सप्लोरर के लिए प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन हैं, पहला my computer, दूसरा रिसाइकिल बिन और तीसरा है स्टार्ट बटन। तो विंडो के एक्सप्लोरर के लिए कौन सा बटन प्रयोग किया जाता है? Start button. इसका जो आंसर है वो है स्टार्ट बटन। तीसरा है, निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का कमांड सेंटर कहते हैं? ऑप्शन है my computer, control panel और इंटरनेट एक्सप्लोरर। तो इसका आंसर है कंट्रोल पैनल। कंप्यूटर का कमांड सेंटर इसे कहते हैं क्योंकि यहाँ से कंप्यूटर में जितने भी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर्स जुड़े रहते हैं और इंस्टॉल्ड रहते हैं, उन सबको कंट्रोल करने का, उनको मैनेज करने का, उनकी सेटिंग चेंज करने का काम कंट्रोल पैनल से किया जाता है। इसी कारण इसे कंप्यूटर का कमांड सेंटर भी कहा जाता है। अगला है, कौन से बार में स्टार्ट मेन्यू के बटन होते हैं? ऑप्शन है टूल बार, टास्क बार और स्टेटस बार। तो स्टार्ट मेन्यू के जो बटन होते हैं वो टास्क बार में होते हैं। इसका आंसर है टास्क बार, सेकंड वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, रिक्त स्थान भरिए।
विंडोज़ एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो खाली स्थान तकनीक का अनुसरण करता है। विंडोज़ एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो जी यू आई तकनीक का अनुसरण करता है। मतलब जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है वह एक जी you I operating system है। इसका फुल फॉर्म होता है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जो ग्राफिक्स को सपोर्ट करता हो वह जी you I operating system कहलाता है। तो विंडो एक जी you I operating system है जो जी you I technique पर काम करता है। दूसरा खाली स्थान है हमारा, खाली स्थान बटन का प्रयोग विंडोज़ को एक्सप्लोर करने में करते हैं। तो इसमें आएगा स्टार्ट बटन। स्टार्ट बटन का प्रयोग विंडोज़ को एक्सप्लोर करने में करते हैं। अगला है तीसरा, इंटरनेट सॉरी खाली स्थान का प्रयोग इंटरनेट की वेबसाइट को एक्सप्लोर करने में किया जाता है। इंटरनेट की वेबसाइट को एक्सप्लोर करने में किसका प्रयोग किया जाता है? इंटरनेट एक्सप्लोरर का। यह एक वेब ब्राउज़र है जिसका उपयोग इंटरनेट की वेबसाइट को एक्सप्लोर करने या एक्सेस करने के लिए किया जाता है। चौथा है, खाली स्थान बटन का प्रयोग विंडो को आइकॉन में समेटने के लिए किया जाता है। किसी भी प्रोग्राम की विंडो खुली हो उसको आइकॉन के रूप में टास्क बार पर लाने के लिए मिनिमाइज़ बटन का प्रयोग किया जाता है। तो इस खाली स्थान में आएगा मिनिमाइज़। अगला है, खाली स्थान में निर्देशों की तालिका होती है। तो इसका आंसर है मेन्यू बार। मेन्यू बार में निर्देशों की एक टेबल होती है या तालिका होती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित कथनों के सामने सत्य अथवा असत्य लिखिए। पहला कथन है, माय कंप्यूटर आइकन में हमें डॉक्यूमेंट, फाइल, ध्वनि इत्यादि को संग्रहित कर सकते हैं। तो बिल्कुल सत्य है, माय कंप्यूटर के अंदर हम डॉक्यूमेंट, फाइल, ध्वनि इत्यादि सारी डाटा को स्टोर कर सकते हैं। दूसरा है, टाइटल बार सक्रिय फाइलों के नाम को दर्शाता है। टाइटल बार एक्टिव फाइल्स, जो खुली हुई फाइल्स रहती हैं, उनके नाम को दर्शाता है। यह कथन भी सत्य है। अगला तीसरा है, क्लोज बटन का प्रयोग विंडोज़ से बाहर आने के लिए करते हैं। यह भी सही है। किसी भी प्रोग्राम की विंडो, किसी भी एप्लीकेशन की विंडो खुली हो, उससे बाहर आने या उसको क्लोज़ करने, उसको बंद करने के लिए क्लोज़ बटन का प्रयोग करते हैं। यह कथन भी सही होगा।
चौथा है, स्टेटस बार में निर्देशों के शॉर्टकट के लिए आइकन्स होते हैं। स्टेटस बार में निर्देशों के शॉर्टकट के लिए किसी भी प्रकार के आइकन्स नहीं होते हैं, इसलिए यह कथन क्या है, असत्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उचित मिलान कीजिए। चलिए मिलान करते हैं। पहला है डेस्कटॉप। तो डेस्कटॉप का मिलान इनमें से प्रथम स्क्रीन, जो कंप्यूटर की पहली स्क्रीन होती है, वह डेस्कटॉप कहलाती है। दूसरा है रिसाइकिल बिन। तो रिसाइकिल बिन में क्या होता है, बेकार का डाटा संग्रहित होता है। तीसरा है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल के साथ क्या होगा, कंप्यूटर का कमांड सेंटर, जो अभी हमने पढ़ा था। चौथा है माउस। माउस एक क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस या सांकेतिक डिवाइस है। लास्ट है पांचवा टाइटल बार। टाइटल बार में क्या है, एप्लीकेशन के नाम को दर्शाता है। ये हमारी जोड़ियाँ कंप्लीट हो गई। इसी के साथ हमारा लेसन फोर का एक्सरसाइज समाप्त हुआ। मिलते हैं अगले वीडियोस में। Thank you.